Hello everyone, welcome to NET JRFMIND. Friends, हम कवर कर रहे हैं political science के सिलेबस को आपके NET JRF के एग्ज़ाम के लिए, जिसमें आपकी 10 यूनिट होती हैं। तो ऑलरेडी हमारी जो यूनिट 9 है, जो आपकी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड है, हम इसका जो क्रैश कोर्स है वो कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप अपने पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को भी कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है, तो हमने यूनिट 9 के बाद अभी स्टार्ट किया है हाल ही में comparative politics, जो कि आपका यूनिट 4 से रिलेटेड है। Comparative politics पर हमारी ऑलरेडी 2 वीडियोस आ चुकी हैं, 2 क्लासेस हो चुकी हैं, जिसमें सबसे पहले हमने डिस्कस किया था comparative politics का सिलेबस, कि आपको comparative politics के अंदर कौन से टॉपिक्स को कवर करना होता है। दूसरी क्लास हमारी आई है आपके जो comparative politics का पहला टॉपिक है, देखिए तो पहला टॉपिक था हमारा comparative politics में अप्रोचेस। तो इसकी हमारी जो पार्ट 1 है वो आ चुका है। अप्रोचेस, काफ़ी सारी अप्रोचेस को हम डिस्कस कर चुके हैं अपनी लास्ट क्लास में। तो आज हमारी जो क्लास है वो अप्रोचेस पर ही होने वाली है। ये पार्ट 2 हमारा होगा, ठीक है, क्योंकि कुछ अप्रोचेस हमारी रह गई थी, कुछ थ्योरी हमारी रह गई थी comparative politics में, क्योंकि हमारा कल की क्लास काफ़ी बड़ी हो चुकी थी, इसीलिए हमने इसको पार्ट 2 लाने का डिसाइड किया था। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज की क्लास, जिसमें हम देखने वाले हैं पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच क्या होती है, न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म क्या है, पॉलिटिकल इकोनॉमी अप्रोच क्या होती है, कंपेरेटिव मेथड्स क्या हैं। ठीक है, तो काफ़ी सारी अप्रोचेस जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं वो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज की क्लास। देखिए फ्रेंड्स, तो अप्रोचेस, अप्रोचेस को हम जो हैं दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, ट्रेडिशनल अप्रोच और मॉडर्न अप्रोच। ठीक है, अ, मैं आपको बता दूं कि आज की जो हमारी क्लास है वो अप्रोचेस, ये, ये जो comparative politics का पहला टॉपिक है ना, ये इसका पार्ट 2 है। पार्ट 1 जो क्लास है वो आपका आ चुका है, ठीक है, जिसमें हम काफ़ी सारी थ्योरी को डिस्कस कर चुके हैं। कल की हम लास्ट क्लास में हम देख चुके हैं हिस्टोरिकल अप्रोच क्या होता है, legal approach, institutional approach, system approach आपका क्या होता है, स्ट्रक्चरल फंक्शनल अप्रोच आपका क्या होता है। तो ये हमारा क्लास 1 में हो चुका है। तो अगर आपने नहीं देखा है और आप इस चैनल पर नए हैं तो आप सबसे पहले जाकर पार्ट 1 देखिए, ठीक है, इसके बाद आप इस क्लास को देखना। ठीक है, तो आज जो हमारा रह गया था हम आज वो सब कंप्लीट करने वाले हैं अपनी आज की क्लास में। ठीक है, देखिए अप्रोचेस का मतलब क्या होता है, दृष्टिकोण। हर थिंकर का आ, किसी भी चीज़ को देखने का अपना दृष्टिकोण होता है, अपना नज़रिया होता है। ठीक है, तो वो फिर वो एक थ्योरी डेवलप कर देता है जो कि उसी के उससे जानी जाती है। ठीक है, तो ये जितना भी थ्योरी है comparative politics का, हमने उसको दो पार्ट में डिवाइड किया, ट्रेडिशनल अप्रोच, परंपरागत जो थ्योरी है, देन मॉडर्न अप्रोच, जो आधुनिक थ्योरी आई है, ठीक है, आधुनिक उपागम है। तो ट्रेडिशनल अप्रोच में आपके ये सब आते हैं और मॉडर्न अप्रोच में आपके ये सारी थ्योरीज आती हैं। कल हमने ये अच्छे से डिस्कस किया था। ठीक है, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं सबसे पहले पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच क्या है आपकी, पॉलिटिकल इकोनॉमी अप्रोच क्या होता है, न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म क्या है, कंपेरेटिव मेथड्स आपका क्या होता है, ठीक है, और भी बहुत कुछ, डिपेंडेंसी थ्योरी क्या है, ठीक है। तो चलिए दे-, सबसे पहले देखते हैं कि पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच क्या है। देखिए, तो समझते हैं कि what is political culture, राजनीतिक संस्कृति अप्रोच क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको इंग्लिश में समझने का प्रयास करते हैं, then हम हिंदी पर आएंगे, ठीक है। आप जिसमें भी कंफर्टेबल हो उसमें अपने नोट्स बनाएं। देखिए, what is political culture, political culture क्या होता है। देखिए, लोगों का पॉलिटिकल सिस्टम या फिर पॉलिटिक्स के प्रति जो भी beliefs, norms, values, attitudes, orientation होता है, ठीक है, पॉलिटिक्स के प्रति, वही हमारा पॉलिटिकल कल्चर कहलाता है। हम ऐसा बोल सकते हैं कि लोग कितने अवेयर हैं पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में, सरकार के बारे बारे में, ठीक है, अपने इंटरेस्ट के बारे में, पावर, आइडेंटिटी, इंस्टीट्यूशंस, इन सब के बारे में या फिर पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में लोग कितना अवेयर होते हैं, यही हमारा पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच कहलाती है, ठीक है। देखिए, जिसमें हम इन्वेस्टिगेट करते हैं पॉलिटिकल बिहेवियर को, लोगों का कैसा बिहेवियर है पॉलिटिक्स के प्रति, पॉलिटिकल सिस्टम के प्रति, ठीक है, तो वही हमारा पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच है। इसको हमने बोरो किया है सोशियोलॉजी एंड एंथ्रोपोलॉजी से, ये आप ध्यान याद रखेंगे कि it borrows its concept from sociology and anthropology, ठीक है। देखिए, it include the study of legal institutions, इसमें हम लीगल इंस्टीट्यूशंस की स्टडी करते हैं, family relation, mass behaviour, electoral system, power influence, ठीक है, इन सब की स्टडी हम पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच में करते हैं, ठीक है। देखिए देखिए पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच से रिलेटेड थिंकर कौन है आपके, तो सबसे पहले हैं आपके गैब्रियल आलमंड, ठीक है, गैब्रियल आलमंड, इनकी बुक्स यहाँ पर दी हुई हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। देखिए गैब्रियल आलमंड की कौन-कौन सी बुक है, पॉलिटिक्स ऑफ डेवलपिंग एरिया जो कि 1960 में पब्लिश हुई थी, ठीक है। दूसरी बुक है इनकी comparative politics a development approach, ठीक है, 1966 में पब्लिश हुई है। ये बुक सबसे इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है इनकी गैब्रियल आलमंड की, the civic culture, ठीक है। और इस बुक का पूरा नाम क्या है, the civic culture का, political attitudes and democracy in five nations. इस बुक में गैब्रियल आलमंड ने फाइव नेशन की कंपेरेटिव स्टडी की थी, ठीक है, the civic culture में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है, प्रीवियस ईयर में काफ़ी बार ये पूछा गया है कि किसकी बुक है ये, ठीक है। देखिए comparative politics today a world view जो कि 1975 फोर में पब्लिश हुई थी। ये भी गैब्रियल आलमंड की बुक है, ठीक है। तो ये सारी गैब्रियल आलमंड की बुक है। गैब्रियल आलमंड हमारे किससे जुड़े हुए हैं? पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच से जुड़े हुए हैं। दूसरे थिंकर हैं लूसियन पाई। लूसियन पाई भी आपके पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच से जुड़े हुए हैं और लूसियन पाई की बुक का नाम है political culture and political development, जो कि 1965 में पब्लिश हुई थी। तीसरे थिंकर हैं सिडनी वर्बा, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, ये भी पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच से जुड़े हुए हैं और इनकी बुक्स हैं small groups and political behaviour a study of leadership, जो कि 1961 में पब्लिश हुई थी। दूसरी बुक है इनकी elites and the idea of equality a comparison of Japan, Sweden and US. इसमें ये जापान, स्वीडन और यूएस का कंपैरिजन करते हैं, ठीक है। 1987 में ये पब्लिश हुई थी। देखिए एक चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे, द सिविक कल्चर. आप सोच रहे होंगे कि द सिविक कल्चर तो गैब्रियल आलमंड की बुक थी, है ना, फिर ये सिडनी वर्बा की बुक क्यों बता रहे हैं? तो फ्रेंड्स जो द सिविक कल्चर बुक है ना, इसको गैब्रियल आलमंड और सिडनी वर्बा दोनों ने मिलकर लिखा था, ठीक है। आप ये चीज़ ध्यान रखेंगे। तो ये दोनों की बुक है। तो मैंने आपको बताया था द सिविक कल्चर का ऊपर पूरा नाम, ठीक है, जिसमें ये दोनों फाइव कंट्रीज़ की एक कंपेरेटिव स्टडी करते हैं। तो वो फाइव कंट्रीज़ कौन सी थी? देखिए यूएसए, यूएस है आपका, यूके, मैक्सिको, जर्मनी और इटली। इन पांच कंट्री की जो है एक कंपेरेटिव स्टडी करते हैं गैब्रियल आलमंड और आपके सिडनी वर्बा, ठीक है। ये पूरा नाम आपको यहाँ पर बता दिया था। देखिए फिर इनकी बुक का नाम है सिडनी वर्बा की the private roots and public action, जो कि 2001 में पब्लिश हुई है। देन आपकी पार्टिसिपेशन एंड पॉलिटिकल इक्वालिटी, जो कि 1978 में पब्लिश हुई थी। वॉइस एंड इक्वालिटी 1995। तो ये सारी बुक्स जो हैं वो सिडनी वर्बा की हैं, ठीक है। तो हमने देखा कि पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच क्या होती है, लोगों का पॉलिटिक्स के प्रति कैसा बिहेवियर है, यही हमारी पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच है। हम इसमें इसी चीज़ की स्टडी करते हैं, ठीक है। फिर पॉलिटिकल कल्चर से कौन से थिंकर रिलेटेड हैं, तो हमने देख लिया गैब्रियल आलमंड, लूसियन पाई और सिडनी वर्बा। आई होप कि आपको इतना क्लियर होगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं। देखिए जो पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आलमंड एंड वर्बा ने दिया था, हम देख चुके हैं, ठीक है। इसमें जो है आलमंड एंड वर्बा ने पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच को तीन पार्ट में डिवाइड किया। इन्होंने कहा कि ये तीन प्रकार की होती है, ठीक है। सबसे पहली है आपकी parochial political culture. Parochial political culture जो है ये एक संकीर्ण अप्रोच है, ठीक है। पैरोकियल पॉलिटिकल कल्चर जिसको बोलते हैं कॉग्निटिव ओरिएंटेशन, ये चीज़ आप याद रखेंगे, ठीक है। तो पैरोकियल पॉलिटिकल कल्चर को ही क्या बोलते हैं, कॉग्निटिव ओरिएंटेशन। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं ये अभी हम देखने वाले हैं, ठीक है। अभी आप सिर्फ इतना समझना। देखिए तो जो पैरोकियल पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच होती है ना, जो कॉग्निटिव ओरिएंटेशन अप्रोच होती है, इसमें क्या होता है, जो लोग होते हैं वो पॉलिटिकल सिस्टम के प्रति, उन्हें पॉलिटिकल सिस्टम के प्रति कोई आइडिया नहीं होता, ठीक है। हैव नॉट एनी आइडिया, उनको कोई आइडिया नहीं है पॉलिटिकल सिस्टम क्या होता है, गवर्नमेंट क्या होती है, इसीलिए वे जो हैं पॉलिटिक्स में कोई पार्टिसिपेशन इनका नहीं होता। देखिए ये पैरोकियल पॉलिटिकल कल्चर में होता है। People do not have any idea और knowledge about political system, government, hence they do not participate in politics. ठीक है, तो वो पॉलिटिक्स में कोई पार्टिसिपेट नहीं करते, लोगों को यहाँ पॉलिटिक्स के प्रति पॉलिटिकल सिस्टम का, सरकार का कोई आइडिया नहीं होता। तो इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है? ट्राइबल सोसाइटी, जो ट्राइबल समाज है, आदिवासी समाज है, क्या वहाँ पर बहुत ज़्यादा थोड़ी अवेयरनेस है कि क्या सरकार है, क्या पॉलिटिक्स है, है ना। तो ये इसका एग्जाम्पल है, आप याद रखेंगे। पैरोकियल पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच को ही कॉग्निटिव ओरिएंटेशन कहा जाता है। ठीक है, देखिए दूसरा प्रकार है subjective political culture. Subjective political culture को हम इफेक्टिव ओरिएंटेशन कहते हैं। ठीक है, इसमें क्या होता है, इसमें पीपल पार्टिसिपेट तो करते हैं, ठीक है, लेकिन पैसिवली एक्ट करते हैं पॉलिटिक्स में। ठीक है, और इसका एग्जाम्पल हो जाता है आपका कॉलोनियल स्टेट। जो कॉलोनियल स्टेट का मतलब होता है एक उपनिवेश। उपनिवेश क्या होता है, जब कोई दूसरी कंट्री अपनी पावर, चाहे वो मिलिट्री पावर हो या कैसी भी पावर हो, ठीक है, उसके दम पर किसी दूसरे देश को अपना गुलाम बना लेती है, अपना उपनिवेश बना लेती है, वही एक कॉलोनियल स्टेट कहलाता है। ठीक है, तो ऐसे स्टेट में लोग पार्टिसिपेट तो करते हैं, लेकिन वो कहीं ना कहीं क्योंकि उपनिवेश है तो वो जिस कंट्री के भी उपनिवेश है उसके ऑर्डर को फॉलो करेंगे ना, तो वो पैसिवली एक्ट करेंगे, उनको फुल फ्रीडम नहीं होगी। ठीक है, तो ये होता है subjective political culture approach, effective orientation. तीसरा है आपका पार्टिसिपेट पॉलिटिकल कल्चर, जिसको हम बोलते हैं इवैल्यूएटिव ओरिएंटेशन। ठीक है, तो पार्टिसिपेंट पॉलिटिकल कल्चर में क्या होता है, पीपल पार्टिसिपेट और एक्ट एक्टिवली इन पॉलिटिक्स। लोग पार्टिसिपेट भी करते हैं और कैसे एक्ट करते हैं, एक्टिवली। ठीक है, एक्टिवली एक्ट करते हैं। यहाँ पर जो लोग होते हैं वो फुली अवेयर होते हैं अबाउट their rights, अपने अधिकारों के प्रति, अपने ड्यूटीज़ के प्रति। ठीक है, and also their role in decision making process. और यहाँ के जो लोग होते हैं उनका डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में भी काफ़ी रोल होता है। ठीक है, तो ये है आपका पार्टिसिपेंट पॉलिटिकल कल्चर, जिसको बोलते हैं इवैल्यूएटिव ओरिएंटेशन। और इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है, हाईली डेवलप्ड और एडवांस्ड कंट्रीज़, जैसे कि यूएसए हो गया, यूके हो गया, ये हाईली डेवलप्ड कंट्री हैं, विकसित देश हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पर याद रखेंगे कि पॉलिटिकल कल्चर को आलमंड एंड वर्बा ने तीन प्रकार में बांटा था। सबसे पहले पैरोकियल पॉलिटिकल कल्चर, जहां लोग बिल्कुल नहीं जानते सरकार के लिए, ठीक है, कॉग्निटिव ओरिएंटेशन बोलते हैं। दूसरा था subjective political culture, effective orientation बोलते हैं, यहाँ लोग जानते हैं लेकिन पैसिवली एक्ट करते हैं। ठीक है, तीसरा था participant political culture, evaluative orientation, यहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा अवेयर हैं अपने अधिकारों के प्रति, अपनी ड्यूटीज़ के लिए। ठीक है, और यहाँ पर एक्टिवली एक्ट करते हैं। ठीक है, पार्टिसिपेंट पॉलिटिकल कल्चर। और इसका एग्जाम्पल क्या होगा, जो भी डेवलप्ड कंट्री हैं, विकसित देश हैं।
ठीक है, तो ये तीन प्रकार हो गए। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स जो एस ई फाइनर हैं, ठीक है, हरमन फाइनर थे, इन्होंने भी क्वालिटी के बेसिस पर पॉलिटिकल कल्चर को डिवाइड किया है। तो इन्होंने चार उसमें बांटा था इसको। एक होता है मैच्योर पॉलिटिकल कल्चर, मैच्योर जो काफ़ी मैच्योर हो चुका है वहाँ की संस्कृति, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल क्या है, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया, नीदरलैंड, ठीक है। डेवलप्ड पॉलिटिकल कल्चर, जहाँ पर डेवलप्ड, जहाँ पर विकसित हो रहा है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल एस ई फाइनर ने इजिप्ट, अल्जीरिया, क्यूबा को दिया था। आप इसको ऐसे ही ध्यान में रखेंगे, ठीक है। लो पॉलिटिकल कल्चर, जहाँ पर बहुत ही कम पॉलिटिकल कल्चर है। पॉलिटिकल कल्चर का मतलब आप समझ ही रहे हैं कि लोग कितना अवेयर हैं पॉलिटिक्स के प्रति, पॉलिटिकल सिस्टम के लिए, सरकार के प्रति, ठीक है। तो पॉलिटिकल कल्चर, तो लो पॉलिटिकल कल्चर की बहुत ज़्यादा कम है, बहुत कम ही लोग अवेयर हैं। तो इसका एग्जाम्पल जो है ऐसी फाइनर ने वियतनाम, सीरिया, इंडोनेशिया, इन कंट्रीज़ को दिया है। Then है आपका मिनिमल पॉलिटिकल कल्चर, जहाँ की बिल्कुल भी अवेयरनेस नहीं है, ठीक है, पॉलिटिकल कल्चर के प्रति, सरकार के प्रति। तो इसका एग्जाम्पल जो है इन्होंने प्री फ्रेंच रेवोल्यूशन, फ्रांस में जब फ्रांस क्रांति हुई थी ना, उससे पहले का जो फ्रांस था, तो प्री फ्रेंच रेवोल्यूशन 1789 को इसका एग्जाम्पल दिया है मिनिमल पॉलिटिकल कल्चर। ये सब अभी हम हिंदी में देखने वाले हैं, सो डोंट वरी, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक ये जो एस ई फाइनर थे ना, एस ई फाइनर की आप ये बुक का नाम याद रखेंगे, the man on horseback, the role of the military in politics, 1962 में ये पब्लिश हुई थी। यहाँ पर ये बुक का नाम भी आप याद रखेंगे, ये लिपसेट, ये काफ़ी बार ना प्रीवियस ईयर में आए हैं, इसीलिए मैं आपको बता देती हूँ बीच बीच में, ठीक है, आप नोट्स ज़रूर बनाएँ। तो लिपसेट की बुक का नाम है पॉलिटिकल मैन, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। तो पॉलिटिकल मैन किससे रिलेटेड है, Lipset, the man on horseback, S E Finer, ठीक है। तो ये हो गया हमारा यहाँ पर पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच, ठीक है। अभी हम थोड़ा हिंदी में देखते हैं। देखिए अब आपको ना बहुत अच्छे से यहाँ पर समझ में आएगा कि आखिर हो क्या रहा है, ठीक है, क्योंकि हम समझ चुके हैं कि पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच है क्या हमारी, ठीक है। देखिए तो राजनीतिक संस्कृति, what is political culture, ठीक है। अच्छा देखिए, राजनीतिक संस्कृति शब्द का प्रयोग सिडनी वर्बा, हम देख चुके हैं सिडनी वर्बा भी, ठीक है। तो राजनीतिक संस्कृति शब्द का प्रयोग सिडनी वर्बा ने किया। सिडनी वर्बा के अनुसार राजनीतिक संस्कृति से तात्पर्य उन अनुभवजन्य विश्वासों, अभिव्यक्ति के प्रतीकों और मूल्यों की उस व्यवस्था से है जो राजनीतिक कार्य को संपादित करते हैं, ठीक है। देखिए आमंड और वर्बा ने अपनी पुस्तक the civic culture, political attitudes and democracy in five nations 1963 में जो पब्लिश हुई है, इनमें पाँच देशों ब्रिटेन, अमेरिका, इटली, जर्मनी व मैक्सिको में लोकतंत्र की स्थिरता या अस्थिरता पर राजनीतिक संस्कृति के प्रभाव की समीक्षा की है। तो आमंड एंड वर्बा की बुक है ये द सिविक कल्चर, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। देखिए रॉबर्ट पुटनम ने अपनी किताब बॉइलिंग एलोन, ये बुक का नाम आप याद रखेंगे, रॉबर्ट पुटनम की बुक है boiling alone, the collapse and revival of American community में सामाजिक पूंजी का विचार दिया है, ठीक है। आमंड तथा वर्बा ने राजनीतिक संस्कृतियों के तीन रुझानों की चर्चा की, अभी हम देखे थे ना पीछे।
कि आमंड और वर्बा ने तीन प्रकार के पॉलिटिकल कल्चर बताए थे, तो यहाँ पर आप उसे हिंदी में देख सकते हैं। देखिए जो पहला था ना, parochial political culture, cognitive orientation जो मैं बताई थी, वो है संज्ञानात्मक रुझान, उसको हिंदी में बोलते हैं संज्ञानात्मक रुझान, ठीक है। दूसरा है भावात्मक रुझान और तीसरा है मूल्यांकन परक रुझान, इवेल्युएटिव ओरिएंटेशन जो था, ठीक है। तो ये चीज़ मैं आपको समझा चुकी हूँ कि ये क्या होते हैं, ठीक है। अब देखिए एस ई फाइनर ने अपनी पुस्तक the man on horseback the role of the military in politics 1962, ये इनकी बुक का नाम आप याद रखेंगे, में राजनीतिक संस्कृतियों का अध्ययन करते हुए विकासशील देशों में संवैधानिक प्रणालियों की अस्थिरता के दो कारण बताए। प्रथम वैधता का अभाव, द्वितीय तरह तरह के सहचर्यों का होना, ठीक है। अब आपको समझ आ रहा होगा क्योंकि मैं आपको पहले ही समझा चुकी हूँ ये सब, ठीक है। देखिए सांस्कृतिक द्वैतवाद का अर्थ है अभिजात लोगों का एक आधुनिकीकृत वर्ग होता है, जबकि अधिकांश लोग कठोर परंपरागत ढांचे में जकड़े रहते हैं, ठीक है। राजनीतिक संस्कृति के तहत राष्ट्रीय एकरूपता, अपने देश के नागरिकों की एकरूपता, सरकारी लाभों एवं निर्णय प्रक्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। राजनीतिक संस्कृति राजनीतिक व्यवस्था का मनोवैज्ञानिक पक्ष है, ठीक है। व्यक्ति का राजनीतिक व्यवस्था के प्रति दृष्टिकोण ही राजनीतिक संस्कृति कहलाता है। ये मैं आपको बार-बार समझा चुकी हूँ कि जो लोगों का राजनीतिक व्यवस्था के प्रति एक दृष्टिकोण है वही हमारा पॉलिटिकल कल्चर, राजनीतिक संस्कृति कहलाता है, ठीक है। तो आमंड और वर्बा के अनुसार राजनीतिक संस्कृति तीन प्रकार की होती है। पहली है आदिमकालीन संस्कृति, ठीक है। ये, ये हम देखे थे ना अभी, हमने दोनों को मिक्स करके वहाँ पर देखा था कि जहाँ पर ट्राइबल सोसाइटी एग्जाम्पल था, ठीक है। देखिए तो पहली है आदिमकालीन संस्कृति, जहाँ लोग बिल्कुल भी नहीं जानते पॉलिटिकल कल्चर के बारे में, पॉलिटिक्स के बारे में, सरकार के बारे में। दूसरी है प्रजाभावी संस्कृति, तीसरी है सहभागी संस्कृति, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि आदिमकालीन संस्कृति क्या होता है। इसके अंतर्गत व्यक्ति को राजनीतिक व्यवस्था के बारे में कोई ज्ञान नहीं होता और न ही व्यक्ति को राजनीतिक व्यवस्था में अपने अधिकारों का ज्ञान होता है, कंप्लीट, ठीक है। दूसरी प्रजाभावी संस्कृति, इसके अंतर्गत व्यक्ति को राजनीतिक व्यवस्था के बारे में ज्ञान होता है, लेकिन राजनीतिक व्यवस्था में अपनी भूमिका का ज्ञान नहीं होता, ठीक है, वो पैसिवली एक्ट करता है। तीसरा है सहभागी संस्कृति, इसमें व्यक्ति को राजनीतिक व्यवस्था के बारे में पूरी जानकारी होती है तथा व्यक्ति को अपने अधिकारों व अपनी भूमिका का भी ज्ञान होता है, फुली अवेयर होता है वो पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में। आमंड एवं वर्बा ने नागरिक संस्कृति का विचार दिया, जो सहभागी संस्कृति और प्रजाभावी संस्कृति का मिला-जुला रूप है, ठीक है, नागरिक संस्कृति। देखिए समरूप संस्कृति यूके में प्रचलित है, जबकि भारत में अभिजात जन संस्कृति पाई जाती है। सब्जेक्ट राजनीतिक संस्कृति चीन की विशेषता है। संकीर्ण संस्कृति युगांडा जैसे अफ्रीकी देश में। तो यहाँ हमारा कंप्लीट हो जाता है कि पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच आपकी क्या थी और क्या सब इससे रिलेटेड चीज़ें थी, ठीक है। तो पॉलिटिकल कल्चर हमारा कंप्लीट हो जाता है। अभी हम दूसरी थ्योरी को समझेंगे कि पॉलिटिकल सोशियोलॉजी, राजनीतिक समाजशास्त्र क्या है।
देखिए, तो जो राजनीतिक समाजशास्त्र है, पॉलिटिकल सोशियोलॉजी है फ्रेंड्स, इसमें मेनली पावर का अध्ययन किया जाता है, शक्ति का, ठीक है। देखिए, राजनीति द्वारा समाज कैसे प्रभावित होता है, समाज किस प्रकार राजनीति को प्रभावित करता है, इसी का अध्ययन राजनीतिक समाजशास्त्र है, ठीक है। आप बस इसको याद रखेंगे। तो राजनीतिक समाजशास्त्र में हम किस चीज़ का अध्ययन करते हैं? देखिए, मैक्स वेबर के अनुसार राजनीतिक संबंधों में शक्ति एवं प्रभुत्व का अध्ययन करना ही राजनीतिक समाजशास्त्र है। आप याद रखना कि राजनीतिक समाजशास्त्र में हम मेनली पावर का अध्ययन करते हैं, शक्ति का, ठीक है। यहाँ पर ये लिपसेट की बुक है, आप इसको भी याद रखेंगे, पॉलिटिकल मैन, ठीक है। इसमें राजनीतिक समाजशास्त्र का व्यापक अर्थ ग्रहण किया है इन्होंने, लिपसेट ने आधुनिकीकरण व राष्ट्र निर्माण पर बल दिया था, ठीक है। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में राजनीतिक समाजशास्त्र में राज्य व नागरिकों के मध्य संबंधों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। देखिए, तो राजनीतिक समाजशास्त्र में हम राज्य केंद्रित अध्ययन करते हैं, शक्ति केंद्रित अध्ययन करते हैं, ठीक है। तो आप बस इतना ही याद रखना। अभी हम देखते हैं कि आपकी पॉलिटिकल इकोनॉमी अप्रोच क्या है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट अप्रोच है, पॉलिटिकल इकोनॉमी, राजनीतिक अर्थशास्त्र, ठीक है। तो अभी हम इसको समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हम इसको एक बार इंग्लिश में देखते हैं, ठीक है। वहाँ पर हमारी जो टर्मिनोलॉजी है वो क्लियर हो जाती है, फिर हम आते हैं यहाँ पर, ठीक है। देखिए देखिए जो पॉलिटिकल इकोनॉमी अप्रोच है ना, तो political economy is popularised by Karl Marx. तो पॉलिटिकल इकोनॉमी जो अप्रोच है आपकी, इसको कार्ल मार्क्स को इन, इसका श्रेय जाता है इसको फेमस करने का, पॉपुलराइज्ड करने का, ठीक है। तो इससे कार्ल मार्क्स जुड़े हुए हैं। आपको तो पता ही है जो कार्ल मार्क्स की थ्योरी है उसका बेस ही इकोनॉमी है, ठीक है। वो इकोनॉमी पर ही बात करते हैं। देखिए फिर आगे देखते हैं, तो आप समझ गए कि पॉलिटिकल इकोनॉमी को पॉपुलराइज पॉपुलराइज करने का श्रेय कार्ल मार्क्स को जाता है। Then चिलकोटे, चिलकोटे की ये बुक का नाम है थ्योरीज ऑफ Comparative Politics, ठीक है। तो चिलकोटे ने पॉलिटिकल इकोनॉमी की कुछ वेराइटीज़ को आइडेंटिफाइड किया था, ठीक है। कुछ प्रकार बताए थे चिलकोटे ने, देखते हैं। तो सबसे पहले चिलकोटे ने बताया मर्केंटिलिज्म की बात की चिलकोटे ने। मर्केंटिलिज्म क्या होता है आपका? वणिकवाद। वणिकवाद में हम जो हैं, जो आपका एक्सपोर्ट होता है ना, एक्सपोर्ट का मतलब है निर्यात, उसको हम एनकरेज करते हैं, ठीक है। किसी भी स्टेट के द्वारा, सरकार के द्वारा एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट यानी निर्यात को एनकरेज किया जाता है, प्रोत्साहित किया जाता है, जबकि इम्पोर्ट, आयात को डिस्करेज किया जाता है, हतोत्साहित किया जाता है, ठीक है। अभी आप इतना ही समझ लीजिए कि यही आपका मर्केंटिलिज्म है, ठीक है। देखिए मर्केंटिलिज्म के बाद क्या हुआ, लिबरल इकोनॉमी आई, थोड़ी सी उदारता आई इकोनॉमी के अंदर, ठीक है। तो लिबरल इकोनॉमी से आपके कौन सब रिलेटेड है, एडम स्मिथ, रिकार्डो और माल्थस, ये आपके लिबरल इकोनॉमी से रिलेटेड हैं। ये सपोर्ट करते हैं मार्केट इकोनॉमी को, ठीक है, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को ये सपोर्ट करते हैं।
ठीक है। दे रिजेक्टेड मर्केंटिलिज्म, और ये जो थिंकर हैं एडम स्मिथ, रिकार्डो और माल्थस, ये मर्केंटिलिज्म को रिजेक्ट करते हैं, ठीक है, जो अभी हमने ऊपर देखा था। देखिए लिबरल इकोनॉमी के बाद आपकी आई फिर मार्क्सिस्ट इकोनॉमी, ठीक है, क्योंकि मार्क्स जो है लिबरल इकोनॉमी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का विरोध करता है, ठीक है, ये तो पूंजीवाद को जड़ से समाप्त करना चाहता है। तो Marxist economy, Marxist says that capitalist economy is exploitative and unsustainable. तो मार्क्स आए, तो मार्क्सवादी जितने भी लोग होंगे उन्होंने क्या कहा कि जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है वो तो शोषणकारी है, एक्सप्लॉइटेटिव है, कैसी है, शोषणकारी है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, ठीक है, और अनसस्टेनेबल है। तो मार्क्सिस्ट इकोनॉमी मतलब मार्क्सवादियों ने ये कहा, ठीक है, कि पूंजीवादी व्यवस्था तो शोषणकारी है। फिर मार्क्सिस्ट इकोनॉमी के बाद आई आपकी डिपेंडेंसी थ्योरी। फ्रेंड्स, अब जो डिपेंडेंसी थ्योरी है ना, कहीं ना कहीं जो ये मार्क्सिस्ट इकोनॉमी थी इसका और ज़्यादा डेवलप्ड रूप है, ठीक है। जो डिपेंडेंसी थ्योरी है ये इसी का ही एक डेवलप्ड रूप है। तो डिपेंडेंसी थ्योरी क्या है, इसको हमें अच्छे से समझना है एकदम, ठीक है, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखते हैं पहले थोड़ा सा इसके बारे में। Dependency theory, it is latest version of Marxist theory, ठीक है, मार्क्सिस्ट थ्योरी का ये लेटेस्ट वर्जन है, विच इज़ डेवलप्ड बाय, ये नाम आपको बिल्कुल याद रखने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो डिपेंडेंसी थ्योरी किसने दी थी आपकी? एंड्रे गुंडर फ्रैंक, समीर अमीन और रोल प्रेबिस, ये तीन नाम आपको याद रखने हैं, ठीक है। एंड्रे गुंडर फ्रैंक, समीर अमीन और रोल प्रेबिस, इन तीनों ने मिलकर जो है डिपेंडेंसी थ्योरी को दिया था। ये है क्या, इसको हम अभी समझने वाले हैं, ठीक है, थोड़ा सा पेशेंस रखिए। देखिए अभी तो इसके बाद क्या हुआ, यहाँ पर आप एक नाम देख रहे होंगे W W Rostow. W W Rostow ने stages of growth in the following way. देखिए तो डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टो ने, रोस्टो ने एक राज्य का, एक सरकार का कैसे डेवलपमेंट होता है, कैसे विकास होता है, तो यहाँ पर उसी चीज़ को बताया है, ठीक है, स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट। तो विकास कैसे होता है एक राज्य या सरकार का, डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टो ने उसी को यहाँ पर एक्सप्लेन किया है। तो उसने छह चीज़ों में बताया था। तो क्या कहा डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टो ने? रोस्टो ने कहा कि सबसे पहले एक ट्रेडिशनल सोसाइटी होती है, ठीक है, एक ट्रेडिशनल सोसाइटी होती है, देन कौन सी कंडीशन आती है, pre condition for take off. तो यहाँ पर रोस्टो ने एक एयरप्लेन होता है ना, एरोप्लेन, तो उसी से कंपेयर करते हुए राज्य के विकास को यहाँ समझाने का प्रयास किया है कि सबसे पहले तो ट्रेडिशनल सोसाइटी है, then pre condition for take off. जब एरोप्लेन टेक ऑफ करने की कंडीशन में होता है उससे पहले सब कुछ तैयारी करते हैं ना टेक ऑफ करने से पहले, तो pre condition for take off, ठीक है, देन टेक ऑफ, फिर हम जो है उड़ान भर लेते हैं, टेक ऑफ कर जाते हैं, देन ड्राइव टूवर्ड्स मैच्योरिटी, फिर हम मैच्योरिटी की तरफ बढ़ते हैं, then age of high consumption आता है। कौन सी एज आती है फिर? हाई कंजप्शन, ठीक है, उपभोक्तावादी, जहाँ पर उपभोक्ता ज़्यादा होते हैं तो एक उपभोक्तावादी कंडीशन आती है। देन सर्च फॉर क्वालिटी, ठीक है, जब वो उपभोक्तावादी कंडीशन आती है फिर हम क्वालिटी की तलाश करते हैं, गुण की तलाश करते हैं, ठीक है, कि बहुत ज़्यादा भौतिकतावादी चीज़ें हो रही हैं। तो बस आपको करना क्या है यहाँ पर, ये जो छः है ना, छः यहाँ पर स्टेजेस हैं, इसको आपको इसी क्रम में याद रखना है, ठीक है, इसी क्रम में इसको आपको याद रखना होगा कि सबसे पहले traditional society, then pre condition for take off, फिर take off, drive towards maturity, age of high consumption और सर्च फॉर क्वालिटी, क्योंकि इसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाने के लिए आता है। देखिए, तो आपको इसको इसी क्रम में याद रखना है क्योंकि ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टो ने ये स्टेजेस ऑफ ग्रोथ दी थी। देन देखिए डेवलपमेंट एंड मॉडर्नाइजेशन, फिर आपके एक थिंकर थे और ऑर्गेनस्की। ऑर्गेनस्की ने भी स्टेजेस ऑफ ग्रोथ को एक स्टेट की कैसे विकास होता है, ठीक है, कैसे ग्रोथ होती है, तो उसको यहाँ पर उन्होंने बताया है। तो उन्होंने चार चीज़ों में बताया है कि सबसे पहले यूनिफिकेशन होता है, उसके बाद क्या होता है, इंडस्ट्रियलाइजेशन होता है, तीसरा फिर वेलफेयर, चौथा एबंडेंस। अभी बस इन चारों को आप ऐसे देख लीजिए, इसको अच्छे से अभी हम एक्सप्लेन करने वाले हैं, ठीक है, ऊपर। तो सबसे पहले यूनिफिकेशन, दूसरा इंडस्ट्रियलाइजेशन, तीसरा वेलफेयर, चौथा एबंडेंस, ठीक है। तो आप इसको याद रखेंगे। ये ऑर्गेनिस्की ने बताया था एक स्टेट की कैसे ग्रोथ होती है। यहाँ पर आप इस चीज़ को भी याद रखेंगे कि नव पराश्रितता सिद्धांत ये किसने दिया है, ये दास संतोष ने दिया है, ठीक है। नव उपनिवेशवाद, नव उपनिवेशवाद से कौन रिलेटेड है, एनक्रूमा। एनक्रूमा की बुक का नाम क्या है, न्यू कॉलोनियलिज्म, जो कि 1965 में आई थी, ठीक है। देखिए, तो आपको ये सब याद रखना है, ठीक है। अभी हम चलते हैं ऊपर। देखिए, तो यहाँ पर राजनीतिक अर्थशास्त्र क्या है, अब आप यहाँ पर अच्छे से समझेंगे, ठीक है। देखिए, तुलनात्मक राजनीति के आधुनिक उपागम में संविधान एवं सरकार के अध्ययन के बजाय राजनीतिक एवं आर्थिक अवयवों के बीच अंतर्निर्भरता की खोज की गई, इसलिए राजनीतिक अर्थशास्त्र का विचार राजनीतिक समाजशास्त्र के निकट प्रतीत होता है, ठीक है। देखिए, राजनीतिक अर्थशास्त्र के द्वारा ऑर्गेनिस्की ने वृद्धि या विकास के विभिन्न चरणों की खोज की, ठीक है। ये हम देखे थे कि ऑर्गेनिस्की ने विकास के विभिन्न चरणों की खोज की, स्टेजेस ऑफ ग्रोथ की बात की, ठीक है, जिसके अनुसार राज्य का विकास निम्नलिखित चरणों से होकर गुजरता है, ठीक है। तो राज्य का विकास यहाँ पर चार चरणों में बताया था ऑर्गेनिस्की ने। सबसे पहले उन्होंने बात की थी यूनिफिकेशन। अब यहाँ आप यहाँ पर देख सकते हैं हिंदी में, ठीक है। यूनिफिकेशन का मतलब होता है एकीकरण, तो किसी भी राज्य का जब विकास होता है, सबसे पहले एकीकरण, राष्ट्र राज्य का एकीकरण होता है, ठीक है। फिर दूसरी कंडीशन आती है वहाँ पर औद्योगिकरण की, उत्पादन के तरीके में वहाँ पर बदलाव होता है, ठीक है। तो औद्योगिकरण तो तभी होगा ना, पहले कृषि, कृषि से फिर जो है इंडस्ट्री की तरफ हम बढ़ेंगे, ठीक है। तो पहले तो राष्ट्र राज्य का एकीकरण हुआ, then उत्पादन के तरीके में बदलाव हुआ, तो वहाँ पर इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ दूसरा, ठीक है। तीसरा कल्याण, वेलफेयर, कल्याणकारी राज्य। फिर जो राज्य है वो एक वेलफेयर स्टेट की तरफ आगे बढ़ता है, जब वहाँ पर संसाधन होंगे, औद्योगिकरण हो चुका है, अच्छे से विकास कर रहा है, फिर अपने लोगों के प्रति वो वेलफेयर करेगा ना, कुछ कल्याणकारी कार्यक्रम चलाएगा स्टेट, ठीक है। तो तीसरी स्टेज हो गई वेलफेयर की। फिर चौथी स्टेज आती है यहाँ पर प्रचुरता। अबेंडेंस का मतलब क्या होता है? प्रचुरता, संपन्नता, ठीक है। अब उस स्टेट में क्या हो गया, वहाँ पर संपन्नता आनी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, जब ये सारे काम होते हैं तो राज्य द्वारा फिर जब संपन्नता आ जाती है तो राज्य द्वारा शिक्षा, स्वास्थ्य, ये जो है फ्री में उपलब्ध कराई जाती है, ठीक है, निःशुल्क उपलब्ध कराई जाती हैं। 1960 के दशक में अर्थशास्त्री डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टो ने स्टेजेस ऑफ ग्रोथ की बात की, ठीक है। तो ये हमने देखा, ये किसने की थी? ऑर्गेनिस्की ने। यहाँ पर राज्य का विकास जो है चार चरणों में बताया था, ठीक है, एकीकरण, औद्योगिकरण, कल्याण और प्रचुरता। फिर हमने एक और देखे थे डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टो, तो डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टो ने भी जो है स्टेजेस ऑफ ग्रोथ की बात की थी। तो उन्होंने क्या बताए थे विकास के चरण? तो उन्होंने बताए थे कि सबसे पहले एक ट्रेडिशनल सोसाइटी होगी, परंपरागत समाज होता है। उसके बाद pre condition for take off, पूर्व की स्थिति के लिए दौड़, ठीक है, पूर्व की स्थिति के लिए दौड़ होती है। फिर टेक ऑफ, टेक ऑफ का मतलब क्या है यहाँ पर? परंपरागत समाज को आधुनिक समाज की ओर बढ़ने की दौड़ होती है, ठीक है, इसका मतलब यहाँ पर ये था टेक ऑफ का। फिर होता है ड्राइव टूवर्ड्स मैच्योरिटी, then परिपक्वता की ओर बढ़ना, एज ऑफ हाई कंजप्शन, उच्च उपभोग की व्यवस्था। फिर है सर्च फॉर क्वालिटी, गुणवत्ता की खोज फिर हम करते हैं, ठीक है। तो ये विकास के चरण बताए थे डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टोव ने। देखिए डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टोव ने विकास के इस मॉडल को पूरे विश्व के लिए उपयोगी बताया, इसलिए उनका यह दावा था कि सभी समाज विकास की इसी प्रक्रिया के अनुसार समृद्धि के रास्ते पर बढ़ेंगे और नव स्वतंत्र एशियाई अफ्रीकी देशों के लिए भी विकास का यही मॉडल लागू होगा, ठीक है। इसलिए उन्होंने उपनिवेशवाद, साम्राज्यवाद जैसी मान्यताओं को दरकिनार कर दिया एवं मार्क्सवादी राजनीतिक अर्थशास्त्र की मान्यताओं को पूर्णतः खारिज कर दिया, ठीक है। तो ऐसा कहा डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टोव ने। देखिए यहाँ पर हम समझते हैं राजनीतिक अर्थव्यवस्था का अन्य परिप्रेक्ष्य, जो कि हमने देखा भी था डायमेंशन, ठीक है। तो चिलकोटे ने अपनी किताब थ्योरीज ऑफ Comparative Politics में राजनीतिक अर्थशास्त्र को निम्न रूप में चित्रित किया है, ठीक है। राजनीतिक अर्थशास्त्र के सिद्धांत के विकास को निम्नलिखित क्रम के अनुसार व्यवस्थित किया जा सकता है। तो सबसे पहले हमने बात की थी वणिकवाद, मर्केंटिलिज्म की। तो यहाँ पर समझते हैं कि वणिकवाद क्या होता है।
इनके अनुसार राजनीतिक अर्थशास्त्र के अध्ययन का मूल उद्देश्य राष्ट्रीय संपत्ति में वृद्धि करना है। ठीक है, वणिकवाद का मूल उद्देश्य क्या है? राष्ट्रीय संपत्ति में वृद्धि करना। इनकी मान्यता के अनुसार व्यक्ति का स्वभाव मूलतः स्वार्थी होता है। ठीक है, इसलिए व्यक्ति के स्वभाव को नियंत्रित करने की आवश्यकता होती है। इनके अनुसार राज्य का सबसे बड़ा दायित्व सुरक्षा बनाए रखना है। इसके लिए राष्ट्रीय संपत्ति में वृद्धि आवश्यक है व इसके लिए राज्य का आर्थिक गतिविधियों में हस्तक्षेप आवश्यक है। ठीक है, देखिए, राज्य द्वारा आयात को हतोत्साहित करने का प्रयास होना चाहिए व निर्यात को बढ़ावा देना चाहिए। तो ये था आपका वणिकवाद। ठीक है, I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। फिर वणिकवाद के बाद आते हैं उदारवादी। उदारवादी क्या कहते हैं? इंग्लैंड के राजकीय अर्थशास्त्रियों ने उदारवादी राजनीतिक अर्थशास्त्र के सिद्धांत का निर्माण किया। इनमें कौन है? एडम स्मिथ, रिकार्डो व माल्थस उल्लेखनीय हैं। इनके अनुसार प्रत्येक व्यक्ति सदैव अपने हितों के लिए कार्य करता है, इसलिए बाजारवादी अर्थव्यवस्था सर्वश्रेष्ठ है, जिसमें व्यक्ति की मांगें तार्किक रूप में पूर्ण हो जाती हैं तथा समूचे समाज की भलाई भी हो जाती है, क्योंकि समाज मूलतः व्यक्तियों का योग है। तो ऐसा मानना है किसका? जो उदारवादी हैं, ठीक है, जो उदारवादी राजनीतिक अर्थशास्त्र को मानते हैं। फिर क्या कह रहे हैं ये कि बाजार में मांग व आपूर्ति द्वारा एक स्वाभाविक सामंजस्य उत्पन्न हो जाता है तथा मुक्त व्यापार सभी के लिए लाभकारी है। इन विचारकों ने तुलनात्मक लाभ के सिद्धांत का समर्थन करते हुए कहा कि प्रत्येक समुदाय कुछ विशेष वस्तुओं के निर्माण में कुशल होता है, इसलिए बाजार में सभी को लाभ प्राप्त हो जाता है। ठीक है, देखिए आलोचकों के अनुसार, अब आलोचना भी हुई है इसकी कि उदारवादी राजनीतिक अर्थव्यवस्था का समर्थन आर्थिक रूप से शक्तिशाली राष्ट्रों ने किया। तो आलोचना क्या, आलोचना में क्या बोल रहे हैं कि जो उदारवादी राजनीतिक अर्थव्यवस्था है ना, इसका समर्थन कौन करते हैं? सिर्फ शक्तिशाली राष्ट्र करते हैं, जो आर्थिक रूप में शक्तिशाली हैं, जबकि जो अशक्तिशाली राष्ट्र हैं उन्होंने सदैव संरक्षणकारी नीतियों का ही प्रयोग किया है। इसलिए द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात तीसरी दुनिया के अधिकांश देशों ने उदारवादी राजनीतिक अर्थशास्त्र के मॉडल को अस्वीकृत कर दिया। ठीक है, तो ये इसकी आलोचना हो गई। देखिए जॉन मेनार्ड कीन्स ने अपनी रचना the general theory of employment interest and money, जो कि 1936 में पब्लिश हुई, में राज्य द्वारा आर्थिक गतिविधियों में हस्तक्षेप का पूर्ण समर्थन किया। तो इन्होंने कहा कि राज्य को आर्थिक गतिविधियों में हस्तक्षेप करना चाहिए, जॉन मेनार्ड कीन्स ने। जॉन मेनार्ड कीन्स ने कल्याणकारी राज्य का आधार रखा। तो कल्याणकारी राज्य का आधार किसने रखा था? जॉन मेनार्ड कीन्स ने। ठीक है, तो आप ये याद रखेंगे। इसके बाद आपका आता है मार्क्सवादी सिद्धांत। तो मार्क्सवादी सिद्धांत अभी हमने देखा भी था। ठीक है, देखिए मार्क्सवादी सिद्धांत में शास्त्रीय उदारवादियों की प्राकृतिक सामंजस्य की मान्यता का जोरदार खंडन किया गया। तो ये उदारवादियों की आलोचना करते हैं मार्क्सवादी।
मार्क्सवादियों के अनुसार उदारवादियों ने पूंजीवाद का औचित्य सिद्ध करने के लिए बाजारवादी नियमों को प्राकृतिक मान लिया, जबकि वास्तविक रूप में यह शोषण पर आधारित है। इसलिए मार्क्स ने पूंजीवाद के विध्वंस का नारा दिया। ठीक है, ये आप जानते होंगे अगर आपने मार्क्सिस्ट थ्योरी को पढ़ा होगा। लेनिन के अनुसार साम्राज्यवाद पूंजीवाद का ही विकसित रूप है। ये स्टेटमेंट आप याद रखेंगे, ये लेनिन की स्टेटमेंट है। क्या? कि साम्राज्यवाद पूंजीवाद का ही विकसित रूप है। ठीक है, ये स्टेटमेंट काफ़ी बार पूछा गया है। मार्क्स व लेनिन की इन्हीं मान्यताओं का व्यवस्थित स्वरूप पराश्रितता सिद्धांतकारों ने निर्मित किया। देखिए, जो मार्क्सवादी थ्योरी है इसी का ही लेटेस्ट वर्जन क्या है आपका? पराश्रितता सिद्धांत। इसको इंग्लिश में बोलते हैं डिपेंडेंसी थ्योरी। ठीक है, जो अभी हमने देखा भी था। तो डिपेंडेंसी थ्योरी क्या है, अभी इसको आप अच्छे से समझेंगे क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो हमने बताया था कि डिपेंडेंसी थ्योरी से कौन-कौन थिंकर रिलेटेड है, किसने दिया है डिपेंडेंसी थ्योरी को, आपके रोल प्रेबिस। मूल प्रतिपादक कौन है डिपेंडेंसी थ्योरी, पराश्रितता सिद्धांत के रोल प्रेबिस। और कौन थे, और थे इसके आंद्रे गुंडर फ्रैंक और समीर अमीन। ये तीन थिंकर जो हैं ये आपके डिपेंडेंसी थ्योरी से जुड़े हुए हैं। ठीक है, इनका नाम आप याद रखेंगे। अब समझते हैं कि आखिर डिपेंडेंसी थ्योरी, थ्योरी क्या कहती है। ठीक है, देखिए पराश्रितता सिद्धांत के मूल प्रतिपादक रोल प्रेबिस हैं। इनके अनुसार लैटिन अमेरिका जैसे तीसरी दुनिया के देशों के अल्प विकास का मूल कारण इन देशों में पूंजीवाद का अभाव है। ठीक है, इसलिए प्रेबिस ने इन देशों में स्वायत्त पूंजीवाद के विकास पर बल दिया। मार्क्सवादी पराश्रितता सिद्धांतकारों ने पूंजीवादी व्यवस्था को नष्ट करने पर बल दिया। मार्क्सवादी जो हैं, जो पराश्रितता सिद्धांतकार हैं, ठीक है, सिद्धांतकार हैं, उन्होंने पूंजीवादी व्यवस्था को नष्ट करने की बात करते हैं ये भी। ठीक है, इनके अनुसार विकासशील देशों के पिछड़े होने का मूल कारण इनका विकसित देशों द्वारा किया गया शोषण है। ठीक है, तो ऐसा इनका मानना है। फ्रेंड्स, पहले आप इस चीज़ को समझिए, जब आपको अच्छे से ये चीज़ समझ में आएगी। ठीक है, देखिए जो डिपेंडेंसी थ्योरी है ना, पराश्रितता सिद्धांत, जो भी इसके ये प्रतिपादक हैं, इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा मेनली तो सच बताऊं कि जो वोलरस्टीन है ना, ये वोलरस्टीन थिंकर हैं, इन्होंने इसका यूज़ इंटरनेशनल थ्योरी आईआर में किया है। ठीक है, इंटरनेशनल रिलेशन में डिपेंडेंसी थ्योरी का यूज़ किया है। तो ये क्या बोलते हैं इसमें, इसमें ये तीन प्रकार की कंट्री बताते हैं। देखिए पहली कंट्री है आपकी कोर, ठीक है, पहली कंट्री कोर है। फिर एक दूसरी कंट्री होती है आपकी पेरीफेरी, ठीक है, दूसरी कंट्री आपकी पेरीफेरी है, और तीसरी कंट्री आपकी होती है सेमी पेरीफेरी, ठीक है, सेमी पेरीफेरी। तो होता क्या है इसमें, तो इसमें जो वोलरस्टीन है ना, या जो भी इनसे रिलेटेड थिंकर हैं, वो ये कोर कंट्री में कौन आएंगी आपकी, आप इस चीज़ को समझिए पहले। कोर कंट्री में आपकी आती हैं जो भी विकसित देश हैं, ठीक है, कोर कंट्री में आपके विकसित देश आते हैं। देखिए तो कोर कंट्री जो है ना आपकी, उसमें विकसित देश आएंगे, जो पेरीफेरी कंट्री है उसमें विकासशील देश आ जाएंगे, जो सेमी पेरीफेरी कंट्री है उसमें अल्प विकसित देश आएंगे। तो यहाँ पर जो वोलरस्टीन है वो ये बोलते हैं कि जो कोर कंट्री है ना, जो विकसित देश है, वो पेरीफेरी और सेमी पेरीफेरी इन दोनों का क्या करते हैं, शोषण करते हैं। शोषण कैसे करते हैं, क्योंकि ये इन कंट्री से जो कच्चा माल होता है ना, कच्चा माल का ये जो है आयात करते हैं और उस कच्चे माल को मैन्युफैक्चर करके, ठीक है, इन्हीं के बाज़ारों में जाकर अपने सामान को बेचते हैं, जिससे ये प्रॉफिट कमा लेते हैं, ठीक है। और ऐसे में ये जो कंट्री हैं, जो अल्प विकसित कंट्री हैं, इनका क्या हो जाता है, शोषण हो जाता है, ठीक है। तो कोर कंट्री इन दोनों का शोषण करती है, जबकि पेरीफेरी सेमी पेरीफेरी का शोषण करती है, ठीक है। तो ये आपस में शोषण करते हैं। तो यही है आपकी डिपेंडेंसी थ्योरी, ठीक है। अब आप समझ जाएंगे I hope. तो देखिए इनके अनुसार विकासशील देशों के पिछड़े होने का मूल कारण क्या बताया इन्होंने, इनका विकसित देशों द्वारा किया गया शोषण है। तो ये ऐसा मानते हैं कि ये जो कंट्री है ना, पेरीफेरी और सेमीफेरी, ये इसीलिए पिछड़ी हुई हैं क्योंकि इनका ये जो विकसित देश हैं ये लगातार शोषण कर रहे हैं, ठीक है। देखिए वोलरस्टीन ने विश्व व्यवस्था का विश्लेषण करते हुए पराश्रितता सिद्धांत की मान्यता में आंशिक परिवर्तन किया। इनके अनुसार विकासशील देश भी विकसित पूंजीवादी देशों की श्रेणी में पहुंच सकते हैं, ठीक है। इसलिए कोर, देखिए जो कंट्री अभी मैं बताई थी ना, कोर पेरीफेरी सेमी पेरीफेरी, वो यही है। तो इसलिए कोर, परिधि व अर्ध परिधि के मध्य स्थानांतरण संभव है। एक चीज़ और आप यहाँ पर समझिए, इन्होंने कहा कि ये जो कंट्री है ना, कोर पेरीफेरी, तो इनके अंदर जो भी कंट्री आती है, ऐसा नहीं है कि वो कोर, कोर कंट्री हमेशा कोर ही रहने वाली है, पेरीफेरी हमेशा पेरीफेरी रहेगी, नहीं, इनके अंदर जो है बदलाव भी आ सकता है, ठीक है। हो सकता है कि कोर पेरीफेरी में चली जाए, पेरीफेरी कोर में आ जाए, ठीक है। तो यही बता रहे हैं। तो विकासशील देश भी विकसित पूंजीवादी देशों की श्रेणी में पहुंच सकते हैं, इसलिए कोर परिधि व अर्ध परिधि के मध्य स्थानांतरण संभव है, ठीक है। इनके अनुसार कोर के राष्ट्र परिधि के राष्ट्रों का शोषण करते हैं, जो अभी हमने देखा। एका अधिकारी पूंजीवाद का विचार बोरोन व स्वीजी ने दिया, ठीक है। अल्प विकास की पूंजीवादी विकास की मान्यता को फ्रैंक एवं रिडनी द्वारा विकसित किया गया। एंद्रेदे ने विकास के खंभे, पोल्स ऑफ डेवलपमेंट का विचार दिया। आप ध्यान में रख लेना कि पोल्स ऑफ डेवलपमेंट का विचार विकास के खंभे किसने दिया, एंद्रेदे ने दिया, ठीक है। तो आप इसको याद रखेंगे। पराश्रितता सिद्धांतकारों ने अपनी मूल मान्यता लेनिन के विचारों से प्राप्त की है, ठीक है, ये आप ध्यान में रखना। देखिए पराश्रितता सिद्धांतकार के मान्य मान्यताकारों में आंद्रे गुंडर फ्रैंक और समीर अमीन है, आप इसको याद रखेंगे। फ्रेंड्स जो पराश्रितता सिद्धांत है ना, फिर आता है आपका नव पराश्रितता सिद्धांत, न्यू डिपेंडेंसी थ्योरी। तो ये किसने दी, इसको आप ध्यान में रखना, दो संतोष ने दी, ठीक है, दो संतोष।
अच्छा, अब यहाँ पर जानते हैं कि ये नव पराश्रितता सिद्धांत है क्या। तो इसमें बहुराष्ट्रीय कंपनियों के द्वारा सभी देशों का शोषण किया जाता है, ठीक है, जिसको नव कॉरपोरेटवाद भी कहा जाता है। तो न्यू डिपेंडेंसी थ्योरी में क्या है, यहाँ पर जो मल्टीनेशनल कंपनी होती है ना, वो सभी कंट्रीज़ का क्या करती है, शोषण करती है। तो इसमें मेनली यही कहा गया है और इसको नव कॉरपोरेटवाद भी कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी कंप्लीट हो जाती है डिपेंडेंसी पॉलिटिकल इकोनॉमी। ब्रॉडली तो हम पॉलिटिकल इकोनॉमी को समझ रहे थे, जिसमें हमने अच्छे से समझा कि डिपेंडेंसी थ्योरी क्या होती है, core country, periphery, semi periphery country क्या होती है, ठीक है। देखिए अभी हम न्यू टॉपिक स्टार्ट करते हैं, नव उपनिवेशवाद। इसको हम रफ कर देते हैं। देखिए यहाँ पर हम समझते हैं कि नव उपनिवेशवाद क्या है, ठीक है। नव उपनिवेशवाद, तो इस शब्द का इस्तेमाल एन क्रूमा द्वारा किया गया। एन क्रूमा की रचना क्या है, न्यू कॉलोनियलिज्म 1965, ठीक है। जो नव उपनिवेशवाद की संकल्पना है वो सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद आई, ठीक है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद आई। तो नव उपनिवेशवाद का आशय देखिए, तो सबसे पहले आप समझिए यहाँ पर कि उपनिवेशवाद क्या होता है, ठीक है, उपनिवेश क्या होता है। तो आपको पता होगा कि भारत किसका उपनिवेश रहा था पहले, ब्रिटेन का रहा था ना, ठीक है। तो उपनिवेश का मतलब होता है कोई शक्तिशाली जो कंट्री होती है ना, वो अपनी पावर के बेस पर, ठीक है, अपनी आर्थिक पावर हो, मिलिट्री पावर हो, उसके बेस पर किसी कमज़ोर कंट्री को अपना क्या बना लेती है, उपनिवेश बना लेती है, ठीक है। इस किसी कंट्री पर उसका कब्जा हो जाता है। तो उपनिवेश तो ये था कि कोई कंट्री अपनी पावर, मिलिट्री पावर के बेसिस पर किसी दूसरी कंट्री को क्या कर रही थी, अपना उपनिवेश बना रही थी, फिर उसका शोषण करती थी, ठीक है। लेकिन हम यहाँ पर बात कर रहे हैं नव उपनिवेशवाद की। तो आखिर ये नव उपनिवेशवाद क्या है, तो समझिए कि नव उपनिवेशवाद का आशय विकसित देशों द्वारा आर्थिक तकनीकी रूप में विकासशील देशों पर प्रभुत्व कायम करने से है। तो यहाँ पर तो जो कंट्री थी वो मिलिट्री पावर के बेस पर, ठीक है, मिलिट्री पावर के बेस पर किसी को अपना उपनिवेश बना रही थी, लेकिन अब वो तो है नहीं। तो अब हम कैसे कैसे विकसित देश दूसरी कंट्री को अपना उपनिवेश बनाते हैं, अब वो बनाते हैं आर्थिक और तकनीकी रूप में विकासशील देशों पर प्रभुत्व कायम करके, ठीक है। तो यही आपका नव उपनिवेशवाद है, ठीक है, आप इसको याद रखेंगे। चलिए आगे चलते हैं। देखिए तो आप यहाँ पर देख भी सकते हैं कि जो परंपरागत उपनिवेशवाद था उसका क्या मतलब था। तो परंपरागत उपनिवेशवाद का आशय राजनीतिक एवं प्रशासनिक रूप से किसी देश पर प्रभुत्व से लिया जाता था, ठीक है। लेकिन अभी नव उपनिवेशवाद में क्या हो रहा है, आर्थिक व तकनीकी रूप से प्रभुत्व कायम किया जा रहा है, ठीक है, विकसित देशों द्वारा विकासशील देशों पर। तो अभी हमारा न्यू टॉपिक बचा है नव संस्थावाद क्या है, न्यू इंस्टीट्यूशनल अप्रोच क्या है, ठीक है। तो अभी हमें समझना है न्यू इंस्टीट्यूशनल अप्रोच को। तो यही I think हमारी लास्ट अप्रोच होगी न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म। तो इसको समझते हैं अच्छे से, लेकिन सबसे पहले हम देखते हैं इसको थोड़ा सा इंग्लिश में, ठीक है, फिर हम यहाँ पर आएंगे।
देखिए फ्रेंड्स, तो अभी हम समझते हैं कि न्यू इंस्टीट्यूशनल अप्रोच आपकी क्या है, ठीक है। तो आपको याद होगा कि हमने जो ट्रेडिशनल अप्रोच पढ़ी थी उसमें हमने इंस्टीट्यूशनल अप्रोच को देखा था, ठीक है। जो न्यू इंस्टीट्यूशनल अप्रोच है आपकी, ये मॉडर्न अप्रोच में आती है, ठीक है। तो इंस्टीट्यूशनल अप्रोच में हमने देखा था कि जो ये सिर्फ किस चीज़ पर ध्यान देती थी, जो परंपरागत उपागम थे वो सिर्फ राज्य, सरकार, संविधान या फिर जो भी सरकार के अंग हैं, ठीक है, फॉर्मल स्ट्रक्चर हैं, लीगल स्ट्रक्चर हैं, सिर्फ उन्हीं के अध्ययन पर फोकस करती थी हमारी इंस्टीट्यूशनल अप्रोच, ठीक है। तो कहीं ना कहीं वो जो आर्थिक व सामाजिक अध्ययन है, उसका डायमेंशन है, ठीक है, एक ह्यूमन का भी तो रोल होता है ना ऑर्गेनाइजेशन में, तो उसको वो इग्नोर करती थी। तो यहाँ पर जो न्यू इंस्टीट्यूशनल अप्रोच है ये इन दोनों के, दोनों को मिक्स करके अध्ययन करती है। वो आ, सरकार के अंगों का अध्ययन तो करती है, लेकिन उसमें मानव का क्या रोल है, ह्यूमन का क्या रोल है, उसका भी अध्ययन करती है, ठीक है। देखिए तो न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म ट्राई, ये ट्राई करती है किस चीज़ के लिए, टू कंबाइन, कंबाइन करने का the interest of traditionalist scholars who focused on studying formal institutional rules and structures with behaviouralist scholars who examine the actions of individual political actor. तो ये जो फोकस करते थे ना फॉर्मल इंस्टीट्यूशन के अध्ययन पर, ठीक है, उसको, और जो फोकस करते हैं एक इंडिविजुअल के, इंडिविजुअल के बिहेवियर पर, इन दोनों को मिक्स करने का प्रयास करती है, ठीक है। देखिए this approach became dominant around 1980 in US. तो 1980 में यूएस में ये अप्रोच जो है न्यू इंस्टीट्यूशनल अप्रोच ये डोमिनेट करती है, ठीक है। ये किस चीज़ पर बिलीव करती है, it believes that studying individual political behavior without examining institutional constraint on that behavior gives a skewed understanding of political reality. देखिए इस अप्रोच का ऐसा मानना है कि अगर आप किसी इंडिविजुअल, इंडिविजुअल के पॉलिटिकल बिहेवियर को अगर आप स्टडी नहीं करते हैं, ठीक है, तो वो आपको एक संकीर्ण अंडरस्टैंडिंग देगी, ठीक है, आपको अच्छे से समझ में नहीं आएगा कि वो स्ट्रक्चर आखिर है क्या, सरकार के जो अंग है उसका पूरा आप उसको अच्छे से नहीं समझ पाएंगे, ठीक है। तो आपको सरकार के जो इंस्टीट्यूशंस हैं उसका भी अध्ययन करना है और उसमें एक इंडिविजुअल का क्या रोल होता है उसका भी अध्ययन करना है, ठीक है। तो new institutionalism is a post behavioural approach, और इसको पोस्ट बिहेवियरल अप्रोच भी कहा जाता है, ठीक है। देखिए जो न्यू इंस्टीट्यूशनल अप्रोच है इनसे जुड़े हुए हैं आपके जेम्स मार्च और जॉन ओल्सन, ठीक है, ये दो नाम आप याद रखेंगे जो कि न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म से जुड़े हुए हैं। इनकी बुक का क्या नाम है, जॉन जेम्स मार्च और जॉन ओल्सन।
The new institutionalism, organisational factors in political life, ये इनकी बुक है। Rediscovering institutions, the organisation basis of politics, ये इनकी बुक है, ठीक है। डेमोक्रेटिक गवर्नेंस जो कि 1995 में पब्लिश हुई, ये इनकी बुक है। तो ये तीन इनकी बुक है, ठीक है, आप इनको नोट कर लेना। देखिए जो न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म है ना फ्रेंड्स, इसकी तीन ब्रांच हैं, इसको तीन प्रकार में बांटा गया है। पहला रैशनल चॉइस इंस्टीट्यूशनलिज्म, दूसरा कल्चरल न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म, तीसरा स्ट्रक्चरल न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म, ठीक है। इसको हम अभी हिंदी में भी देखने वाले हैं, तो आप चिंता मत करना, अभी बस आप समझ लीजिए कि ऐसा कुछ है, ठीक है। तो जो न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म है ना, इसके की आर्ग्यूमेंट क्या हैं? एक तो साइंटिफिक स्टडी करती है ये इंस्टीट्यूशन की, ठीक है। दूसरा syncretism between old and new approach, जो ओल्ड और न्यू अप्रोच को ये जोड़ती है, ठीक है, उसको मिक्सअप करती है। तीसरा reapproval to the importance of institutions, और इंस्टीट्यूशंस की इंपॉर्टेंस को ये फिर से री अप्रूव करती है, उसको मान्यता देती है कि यस इंस्टीट्यूशन is important, ठीक है। चौथा study of human behaviour in politics, politics में ह्यूमन बिहेवियर की स्टडी करती है, सबसे मेन तो इसका यही है, ठीक है, जो कि पहली अप्रोच नहीं करती थी, तो पॉलिटिक्स में ये ह्यूमन बिहेवियर की स्टडी करती है, ठीक है। Focus on relative autonomy of institutions, और इंस्टीट्यूशंस की एक रिलेटिव ऑटोनॉमी, अंतर्निर्भरता पर ये, ठीक है, उस पर भी फोकस करती है कि इंस्टीट्यूशन और ह्यूमन बिहेवियर ये आपस में कैसे एक दूसरे को इफेक्ट करते हैं, ठीक है, क्या इंपॉर्टेंस है। तो ये की आर्ग्यूमेंट है। तो in a nutshell new institutionalism argue that it is necessary to the study of human behaviour to understand the institutions betterly. तो जो न्यू इंस्टीट्यूशनल अप्रोच है वो ये कहती है कि अगर हमें इंस्टीट्यूशंस को बेटरली अंडरस्टैंड करना है, ठीक है, तो हमें ह्यूमन बिहेवियर की भी स्टडी करनी होगी, ठीक है। ये कंप्लीट होता है। तो तीन ब्रांच क्या कहती हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहली ब्रांच है न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म की रैशनल चॉइस थ्योरी, जिसको प्रोपाउंड किया था मैनकोर ओल्सन ने, ठीक है। तो Olson wrote some key work, इसके जो ये मैनक्योर ओल्सन है ना, कुछ की वर्क हैं इनके, ये बुक्स के नाम है, तो आप इनको भी देख लेना। The rise and decline of nation, power and prosperities outgoing communist and capitalist dictatorships, ठीक है, डिक्टेटरशिप, डेमोक्रेसी एंड डेवलपमेंट, ये मैनक्योर ओल्सन की बुक्स हैं, आप इनको भी याद कर लेना, ठीक है। देखिए रैशनल चॉइस थ्योरी क्या कहती है, तो रैशनल चॉइस थ्योरी बिलीव करती है कि ह्यूमन जो है वो एक रैशनल क्रिएटर है, एक तर्कशील प्राणी है, ठीक है। और ऑल ह्यूमन बीइंग क्या, जो सभी मनुष्य हैं वो क्या चाहते हैं, अपने बेनिफिट्स को इंक्रीज करना, ठीक है, अपने इंटरेस्ट को इंक्रीज करना। So rational choice theory argue that choice of an individual also affected by the institution. जो इंडिविजुअल की चॉइस होती है ना वो इंस्टीट्यूशन को इफेक्ट करती है, ऐसा मानना है रैशनल चॉइस थ्योरी का, क्योंकि मनुष्य एक तर्कशील प्राणी है और सभी अपने हितों को बढ़ाना चाहते हैं, ठीक है, अपने लाभ को बढ़ाना चाहते हैं। तो ये पहली ब्रांच हो गई न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म की। दूसरी ब्रांच क्या थी, कल्चरल न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म।
जिसको प्रोपाउंड किया था ओस्ट्रोम ने, ठीक है, एलिनोर ओस्ट्रोम ने। तो जो कल्चरल न्यू इंस्टीट्यूशनल अप्रोच है ये क्या कहती है? This approach argue that for the understanding of institutions we must have the understanding about society, cultures and values. देखिए ये कल्चरल अप्रोच है ना, कल्चरल न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म है, तो ये ये कहती है कि अगर हमें इंस्टीट्यूशन को अच्छे से समझना है तो हमें समाज, सोसाइटी, उसके कल्चर और वैल्यूज़ को भी अच्छे से अंडरस्टैंड करना होगा, तभी हम एक इंस्टीट्यूशन को बेटरली समझ सकते हैं, ठीक है। ये ओस्ट्रोम की कुछ की वर्क्स हैं, बुक है। एक तो पहली है गवर्निंग द कॉमन्स, दूसरी institutional incentives and sustainable development, ठीक है, तीसरी है अंडरस्टैंडिंग इंस्टीट्यूशनल डाइवर्सिटी, चौथी है the future of the commons. तो ये किसकी बुक है? ये आपकी एलिनोर ओस्ट्रोम की बुक है, ठीक है, आप इनको याद रखेंगे। फ्रेंड्स तीसरी ब्रांच है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्ट्रक्चरल न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म, ठीक है, जिसको किसने दिया था ये आप नाम याद रखना, टेडा स्कोपोल ने दिया था, ठीक है, टेडा स्कोपोल ने स्ट्रक्चरल न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म को दिया था, जिसमें इन्होंने क्या कहा, इसमें इन्होंने कहा, देखिए structural new institutionalism argue that for the understanding of politics we must have knowledge about different different structures. देखिए हमें अगर पॉलिटिक्स की अच्छे से अंडरस्टैंडिंग करनी है तो हमें जितनी भी डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस हैं देशों के अंदर, उनकी हमें नॉलेज होना ज़रूरी है, ठीक है। और Teda argue strong structures are very important to the strong and stable state. जो टेडा स्कोपल है ना, ये एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर की बात करती हैं कि जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो स्ट्रॉन्ग होने चाहिए, शक्तिशाली होने चाहिए, ठीक है, पावरफुल होने चाहिए, तभी कोई भी स्टेट जो है वो स्ट्रॉन्ग होगा और स्टेबल रहेगा, ठीक है। तो इन्होंने एग्जाम्पल भी दिया था यूएसएसआर का। इन्होंने कहा कि जो उन्नीस सौ इक्यानवे में यूएसएसआर जो है कोलैप्स कर गया था, क्यों? क्योंकि यूएसएसआर के पास जो है, जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर था ना यूएसएसआर का, वो वीक था, कमज़ोर था, इसीलिए वो कोलैप्स कर गया। तो ऐसा मानना है टेडा स्कोपल का। इनके कुछ बुक्स हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इनको प्लीज़ याद रखना, ठीक है, ये प्रीवियस ईयर में आए हैं। टेडा स्कोपल की बुक का नाम क्या है? स्टेट्स एंड सोशल रेवोल्यूशन, जो कि 1979 में पब्लिश हुई, ठीक है। इसमें इन्होंने कंपेरेटिव स्टडी की तीन कंट्री की, फ्रांस, रूस और चीन, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, states and social revolution, Theda Skocpol की बुक है। दूसरी प्रोटेक्टिंग सोल्जर्स, तीसरी डायमिनिस्ट डेमोक्रेसी, ठीक है। ये तीन बुक आपकी टेडा स्कोपल की है। तो यहाँ हमारा कंप्लीट होता है आपका न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म, ठीक है। एक बार हम थोड़ा देख लेते हैं हिंदी में भी, हिंदी का कंटेंट आखिर क्या है। ये यहाँ देखिए, यहाँ पर देखिए न्यू इंस्टीट्यूशनल अप्रोच, नव संस्थावाद। तो नव संस्थावादियों ने संस्थाओं का अध्ययन वैज्ञानिक रूप में किया तथा इसे सामाजिक संदर्भ में भी देखने का प्रयास किया। यही तो इनकी मेन विशेषता है, ठीक है। वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में जेम्स मार्च और जॉन ओल्सन के द्वारा the new institutionalism organisational basis of politics, ये पेपर इन्होंने प्रकाशित किया, ठीक है, आप इनका नाम याद रखेंगे। इनके अनुसार संस्थाओं को बेहतर समझने के लिए व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन आवश्यक है। I think आपको इतने से ही समझ में आ गया होगा कि न्यू इंस्टीट्यूशनल अप्रोच आखिर क्या कहती है, ठीक है। देखिए, तो न्यू इंस्टीट्यूशनल अप्रोच की हमने देखा था कि तीन ब्रांच है ना, तीन, इसके तीन प्रकार हैं। तो पहला था रैशनल चॉइस थ्योरी, हिंदी में इसको बोलते हैं तार्किक चयन का सिद्धांत, ठीक है। इसके प्रतिपादक कौन है? देखिए मैनक्योर ओल्सन है। इनके अनुसार व्यक्ति विवेकशील प्राणी है, हम देख चुके हैं रैशनल चॉइस थ्योरी क्या कहती है। प्रत्येक व्यक्ति अपने लाभ को बढ़ाना चाहता है, इसलिए ये संस्थाओं का अध्ययन व्यक्ति के इसी तार्किक चयन के अनुसार करना चाहते हैं। इनके अनुसार संस्थाओं का प्रभाव व्यक्ति के चयन पर भी पड़ता है, ठीक है। तो ये थी आपकी रैशनल चॉइस थ्योरी। दूसरी है आपका कल्चरल न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म, सांस्कृतिक नव संस्थावाद। इसमें क्या है, इनके अनुसार संस्थाओं की समझ के लिए समाज, संस्कृतियों एवं मूल्यों की समझ आवश्यक है। इसीलिए इनका मानना है कि व्यक्तियों का व्यवहार इन मूल्यों व संस्कृति से भी प्रभावित होता है, ठीक है। तीसरा है आपका संरचनात्मक नव संस्थावाद, स्ट्रक्चरल न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म, जिसको टेडा स्कोपोल ने दिया था, ठीक है। तो इन्होंने क्या कहा, देखिए राज्य की संरचना की व्याख्या करते हुए कहा इन्होंने कि क्रांति उन देशों में हो सकती है जहां राज्य की शक्तियां कमजोर है, कि क्रांति सिर्फ वहीं होगी जहां राज्य की शक्ति कमजोर है, ठीक है। उनके अनुसार उन्नीस सौ इक्यानवे में यूएसएसआर का विघटन हो गया क्योंकि वहां राज्य की संरचना कमजोर हो गई थी, जबकि इसी दौरान चीन में साम्यवादी शासन बना रहा और चीन में राजनीतिक संरचनाएं अत्यधिक शक्तिशाली हैं। तो टेडा स्कोपोल जो है वो स्ट्रॉन्ग पावरफुल स्ट्रक्चर की बात करती हैं, ठीक है, कि किसी भी स्टेट में जो है पावरफुल इंस्टीट्यूशंस का होना ज़रूरी है, वरना वो कोलैप्स कर जाएगा। तो ये थी आपकी न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म थ्योरी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी जो comparative politics का पहला टॉपिक है ना, अप्रोचेज, जो भी थ्योरी है इसकी, वो हमारा कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। I hope कि आपने अपने नोट्स बनाए होंगे और आपको ये आ, क्लास कैसी लगी, कितना समझ में आया, कमेंट में ज़रूर बताया करें प्लीज़, ठीक है। और अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। तो आप कमेंट में प्लीज़ ज़रूर बताना कि आपको क्लास कैसी लग रही है, कितना समझ में आ रहा है, ठीक है, ताकि हम आने वाली क्लासेस में जो है इम्प्रूव कर सकें, ठीक है। और अच्छी लग रही है तो बहुत अच्छी बात है, हम जल्दी जल्दी आपके लिए सारी क्लासेस comparative politics की लेकर आएंगे, ठीक है। तो thank you.